गई इतो कि ए स्भागत है आप सभी का बेच अरोना में बैच अर्जुना की educated की आज ये class number two होने वाली है और बैच अर्जुना की class number 31 होने वाली है ज्यान रहे बैच अर्जुना में आज से पहले में 40 इस पड़ा चुका हूं उन 40 class की जो link है पूरी playlist वो आपको description में मिल जाएगी या first comment में भी आपको उन सभी classes की link मिल जाएगी मैं आपको ये भी बतला दू बैच अरजुना में मैं आप लोगों को संपून UGC net paper 1 के पूरे syllabus को करवाने वाला हूं आज से पहले मैं आपको di करवा चुका हूं research करवा चुका हूं mathematics reasoning करवा चुका हूं और logical reasoning करवा चुका हूं और यह है पांच में नंबर की unit यानि चार unit complete करवा दी teaching attitude की पांच नंबर की class है एक ध्यान रखना यह बैच है सात्यों थ्योरी बैच है जिसमें आपको प्रतेएक चीज समझाता हुआ चलता हूं तो सात्यों सुरू करते हैं आज की class को बिने समय गवाए हुए सारे नौट्स आपको इस टेलिग्राम चैनल पर मिल रहे होंगे मुझे ऐसी उम्मीद है सारी classes के first comment में मैंने आपको नौट्स लगा रखे हैं पिसली class के नौट्स अगर आपको मिल चुके हैं तो आप मुझे comments करके बतलाईए तो इस टेलिग्राम चैनल को जोइन करना है यह must है जोइन करना और सभी अपनी pen coffee लेकर आए class में हम सब नौट्स बनाते हैं इस class के दौरान यह भी आप लोगों को पता है तो अब है सात्यों सुरुवात करते हैं teaching aptitude की class नंबर दो की सुरुवात करते हैं सात्यों कल हमने पढ़ाया था सिक्षन अभीवर्ति comments देखने वाला हूं यह पूरा syllabus है कल हमने अधिगम क्या है इस चीज को समझ लिया तो सारे लोग अधिगम का मतलब की समझ गये के सब लोग अधिगम का मतलब समझ गये अब मैं आपके थोड़ों से comments भी ले लेता हूं और एक बार सब लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि एक बार मैं comment ले लेता हूं उससे पहले क्या हम अधिगम को समझ चुके है पिछली क्लास में अधिगम को समझा था कि अधिगम क्या है मैंने यह भी कहा था कि कि जो सिक्षन है वो मानविये मुल्यों पर विकास पर बल देता है एक बात यह सामजिक प्रिक्रिया है दो बात यह आप लोगों के लिए कि कभी भी जो सिक्षा है साथियों वो क्या है मौलिक अधार्णा नहीं हो सकती ऐसे तमाम चीजों को मैंने कल के क्लास में आपको सम हम जाने वाला हूं आए उस पर हम लोग चर्चा करेंगे एक मैं समझाओं आपको सिक्षन के उद्देश क्या है सिक्षन की विसेष्टा क्या है इन चीजों को आज पढ़ाने वाला हूं सिक्षन को देश सिक्षन की विसेष्टा इसके अलावा जो सिक्षन की प्रकरती क्य है इस पर भी हम लोग एक बार चर्चा करेंगे कि नेचर ओप टीचिंग क्या होने वाला है आज की क्लास में इन सभी चीजों पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं तो बिल्कुल लगातार बैठते रहिए और मैं एक बार कॉमेंट्स आप लोगों के देख लेता हूं जान रहे पैन कॉपी उम्मीद हैं आप लोगों निकाल ली होगी समय नहीं को आएंगे नमस्ते भाई नमस्ते सरहिंदी की क्लासेज कहां से लें प्लीज बताइए बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा हाई सुल्तानाम हलो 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 हाई लक्षमी हाई दिबाकर दूबे सब लोग आजाये हाय दिबाकर जितने भी लोग है इस ट्लास को जो देख रहे हैं वह सब लोग साथियों आ जाये यह चलास आप लोगों के लिए बहुत जादा मैत्पून होने वाली है तो यह ठीज़े हैं आपके लिए मैत्पून होने वाले लाइट जला दिया मेरे बा लोग अगर आपका मन करता है तो हर हर मादे घर घर मादे चलिए साथ अब हम बढ़ते हैं सिक्षन की नेचर क्या है एक बार मैं आपको बता दू किलास का जो रोज का जो टाइम है ना वह नाइन पीम आपको यहां पर नौ बजे लिख रखा होगा क्लास का टाइम है डेली र कल मैंने आपको इसके बारे में संग्यानात्मक भावनात्मक और क्रियात्मक पक्षों के बारे में थोड़ा सा मैंने आपको हिंट दे दिया था कि संग्यानात्मक किसे कहते हैं क्रियात्मक किसे कहते हैं इन चीजों के बारे मैंने आपको समझा दिया था एक की मैंने कपाहँ के आपने कर लिए नायकर अंवयक्षण सामाजिक और व्यावशाईक प्रकिरिया है सामजिक प्रकिरिया इस तरीके से आपको पूरा याद रखना है कि सिक्षा क्या है सामजिक और व्यवसाइक प्रकिरिया है सामजिक प्रकिरिया किस रूप में है सामजिक प्रकिरिया इस रूप में कि इसके माध्धम से जो समाज है वह सई दिशामे चलता है यहिए तो विध्यां से विनम्रता आती है और विनम्र व्यक्ति एक अच्छा बिहेवियर करता है तो विध्या ददक्राटी विश्ड को बल देता है और यह व्यवसाइक पर्केंप अगरा आप सीखोगे तो जानोगे आप अच्छी नोकरी पाओगे, आप प्रोफिसर बनोगे, तो आपका व्यवसाय अच्छा होगा, आपको आर्थिक चीज़े भी मिलेंगे, और एक चीज और धान रखना, सिक्षन क्या है, से उद्देश प्रिक्रिया है, ये सारी चीज़ें आपसे एक्जाम में डायरेक्ट मुची जाएंगी, Multiple Choice के Questions में दे दी जाएंगे, देखो, आप इस समय NetJRF की तैयारी कर रहे हो, तो ये आपका उद्देश हो है, आप Teaching Attitude की बैच अरधुना लेने नहीं आते, बैच अरधुना की क्लास लेने इसलिए आयो हो, क्योंकि आपका उद्देश है NetJRF के एक्ज ये नहीं होता है, ध्यान रहे, देखो, सिक्षा भी सह उद्देश पर करिया है, और Research यानि सोद भी सह उद्देश पर करिया है, उद्देश के साथ, सिक्षण विकास आत्मक पर करिया है, ये क्या है कि सात्यों विकास पर बल देती है, development पर बल देती है, सिक्षा विकास प सब रूपों में आपका विकास हो जैसे कि मैं आपको जब भी पढ़ाता हूं केवल ऐसा नहीं कि आपको टॉपिक या टीचिंग अप्टीटूट ही पढ़ा रहा हूं मैं आपको ऐसे उधारन आपके सामने प्रस्तुत करता हूं जिससे आप अपने जीवन में बहुत कुछ स चलिए एजबुड़ों तार्किक प्रक्रिया है जी हां साथ यहीं आपके सामने अगर आप सक्षण की बात करोगे तो सक्षण लॉजिक पैदा करेगा आपके अंदर तरक सकती का विकास होगा तर्क सक्ति का विकास होगा आपके अंदर अगर आप educated हैं तो अगर आप पड़े लिखे विक्ति हैं तो आपके अंदर सिक्षा तर्क पैदा करेगा संचिप्त में देख रहा हूं इसलिए थोड़ा जल्दी चल रहा हूं सिक्षण ओफ चारिकता के साथ साथ अनौफ चारिक प्रिक्रिया भी है देख अब यहां पर हैस्टेग लिखकर मैंने आपको सुरुवात में एक चीज बताई कि सिक्षण एक अनौफ चारिक प्रिक्रिया है मैंने यह कहा है स्टार्टिंग में कि सिक्षण एक अनौफ चारिक प्रिक्रिया है यह मैंने क्लास के आरम में आपको बतला दिया लेकिन आभी आम से कह रहा हूँ कि विध्याले और विध्याले के बहार सिक्षा कारिकर्म संचालित किये जाते हैं अब एक एडिंग डालो और लिखो एक हैडिंग डालो इस्टार मना कर हैडिंग डालो इस्टार बनाके रैडिंग डालो, लिखो ओप चारिक सिक्षा, लिखिए ओप चारिक सिक्षा या सिक्षन, यह आडिंग डालो, चलिए, समझाता हूँ, लिखो ओप चारिक सिक्षा या सिक्षन किसे कहते हैं, लिखे, मैं आपसे फिर से कहे दूँ कि मेरी क्लास में अगर आप आये हो, तो यह make sure कर लिया करो कि इस क्लास में नॉट्स बनाए जाएंगे, और आपको पैन कॉपी लेकर ही बैठना है, ओनलाइन क्लास में मैं ओफ लाइन के जैसे पढ़ाता हूँ, ज्यान रहे, ओके, ओप चारिक सिक्षा या ओप चारिक सिक्षन किसे कहते हैं, लिखे, जब हम, जब हम, किसी स्कूल, कॉलेज, या अन्य किसी सेक्षणिक संस्थान लिखो, जब हम किसी स्कूल, कॉलेज या अन्य सैक्षणिक संस्थान, कंप परिशर में रहेकर, परिशर का मतलब बताँ हो, उसका केम्पस, सिक्षन कारिय करते हैं तो उसे आफचारिक सिक्षन कहा जाता है उधारन के लिए जब हम कोई स्कूल या कॉलेज में जब गए थे तो इस्कूल और कॉलेज का सारा सिक्षन कैसा था आफचारिक सिक्षन था अब लिखिए अनौप चारिक सिक्षन किसे कहते हैं कि अनौप चारिक सिक्षन किसे कहते हैं एंडिंग डालिए हेडिंग डालिए अनौप चारिक सिक्षन जब हम कॉलेज जब हम इस्कूल कॉलेज या किसी अन्य सिक्षन संस्थान के जब हम इस्कूल कालेज या अन्य सिक्षन संस्थान के परिसर में रहकर फिक्स समय या फिक्स पाठिक्रम के अलावा सिक्षन कारिये सिक्षन ग्रेंड करते हैं तो उसे अनौप चारिक सिक्षन कहा जाता है अब एक बास्त को समझो और ध्यान से समझने का प्रियास करो देखो जब हम चुन कोजल फिक्स ताइम पर जाता है कि भाई इतने बज़े से लेकर इतने बज़े तक आपका इव्षन अप्र होता है उसको कहते हैं Opera जाब आपने देखा हो गा कि हम कयी बार क्या इसमें ला एक चीज ओर रहे एक चीज और यह एक नंबर का सिक्षन है यह दो का इसमें एक तीसरे नंबर का और आएगा वह मैं आगे समझाऊंगा इसको मैं ब्लैंक छोड़ रहा हूँ अभी ठीक है एक और आएगा जब हम अब इस क्लास में अगर हम पढ़ रहें इस समय तो यह अनौपचारिक सिक्षन क्योंकि यह इस यूटूब चैनल पर आप कभी अभी अपने मर्जी का नुसार पढ़ सकते हैं इसे अनौपचारिक सिक्षन कहीं इसकूल कॉलेज या कोचिंग सेंटर में जाकर अगर आप पढ़ते फिक्स समय पर तो उसको आपचारिक सिक्षा कहते हैं अभी ध्यान रहें दूरस्त सिक्षा भी आने वाली है यानि जैस कॉमेंट्स करके बताओ अभी जो लोग देख रहे हैं वो भी और जो रिकॉर्डेट फॉर्म में देखेंगे वो भी क्या आपको समझ आ गया है और अपचारिक और अनौपचारिक सिक्षन एक बार लिखें कॉमें पेपर वन की क्लास डेली नौ बजे होती है वीरी गुड़ आए आगे बढ़ते हैं चीजों को लेकर सिक्षन उपचारात्मक प्रक्रिया है कंई क्या है कि से हम क्या डूंड लेते हैं उसका हम अगर निवारण डूंड लेते हैं अगर पड़ा लिखा हुआ आदमी किसी भी चीज का हल आसानी से ढूंड लेता है बिना पड़ा हुए आदमी उस तरीके से हल को नहीं ढूंड पाता है तो सिक्षन क्या है आपके अंदर निवारन या हल ढूंडने की सक्ति को डवलप कर देती है जब आप पढ़ जाते हो लिख जाते हो तो हल ढूंड लेते हो चीजों का सिक्षन भासाई प्रक्रिया है पड़ा लिखा आदमी हमेशा तत्यों और आखडों पर बात करेगा ऐसे कि लटके जोर से बात नहीं करेगा कभी भी कि लटके जोर से बात करेगा नहीं पड़ा लिखा आदमी काईदे से बात करेगा आकड़ों डेटा के साथ बात करेगा सिक्षन सतत प्रकिरिया है जी हां सातियों सिक्षन क्या है एक लगातार चलने वाली प्रकिरिया है जिससे आपका कौसल ग्यान और छमता आपकी भड जाएगी ये मैंने आपको संचिप्त में समझा दिया है आज जो मैं पढ़ाने वाला हूं वो पढ़ाने वाला हूं सिक्ष कि ड्रीयस करनों और समोद्वधियाid करते हैं कि इस पहला कि यह कि आप मुझे बताओ क्यों सब्सक्राइब मुझे पढ़े हो आपका ऊद्देश क्या है पढ़ाई District कि मैं इसलिए पढ़ रहा हूं मुझे काम करने और आप जो काम बताओ आपके पढ़ाई का उद्देश क्या है एक बार मुझे कॉमेंट्स करके बता दो जब तक मैं जल ग्रेंड कर लेता हूं बताओ कि सर मेरा यह उद्देश पढ़ाई करने का इसलिए मैं पढ़ाई कर रहा हूं बोलो बताओ बताओ क्यों पढ़ें आप लो और वीडियो लाइक नहीं किया दो वीडियो को लाइक कर दो किया गोवेंट आप लोगोंने आचारे रामचंद्र सुक्ल जिन्दा हैं अभी हाँ वो तो कैसे जिन्दाई होंगे जिन्दाई हैं बिल्कुल जिन्दाई है ओके सुक्ल जी नेट जयारेम निकालकर PhD करना है प्रोफेसर बनना है ओके मुझे जोहलरी का शोरूम खोलना है इसलिए पढ़ाई कर रहे हैं बहुत बढ़िया खुद की पैचान बनानी है सिवांगी पांडे कह रही है अन्सु कह रही है कि मास्टर बनना है जुग्गू कह रहे हैं इस वात प्रोफेसर बनना है ज्यारेफ उद्देश्व ऐसा बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग चीज यहां पर कही है एक बार सब लोग कॉमेंट्स में टीचिंग एप्टेट्यूट लिख दो आप लोग ऐसा करो यूजी सी नैट टीचिंग एप्टेट्यूट लिख दो कॉमे कि वेरी गुड आये साती हो पैन कॉपी निकाल लीजे और सिक्षन के उद्देश आज हम पढ़ना शुरू करते हैं कि क्या है टीचिंग के उद्देश क्या है आप पढ़ते हो तो क्या होता है लिखिए उद्देश नमबर एक सामाजिक वे मानवे मुल्यों का विकास करना लिखो पैन कॉपी यह तो लिख रखा है लेकिन फिर भी लिखो लिखिए चलिए लिखिए एक नमबर सामाजिक वे मानवे मुल्यों को विक्सित करना यह मैं आपको पहले दिन भी यह चीज लाइन पढ़ा चुका था पहले दिन यह लाइन में आपको पढ़ा है कि सिक्ष पढ़े लिखे हो जाओगे तो आप अपने सरीर पर ठीक से ध्यान्दोगे और आपका मानश्य विकास भी अच्छा रहेगा कि यह पढ़ने से आपके फायाद है आध्यात्म और नयतिक विकास होगा आपका परफ्तितियों से अनुकूल काम करोगे अगर जैसा देश वैसा बेश रख लोगे अगर आप गाहँ में गए तो गाहँ किसी भाषा बोलोगे सेर में गए तो सेर की भाषा बोलोगे शिक्षक के साथ से पाठियों और विध्यारतियों के साथ अपनी क्या बुन्य भाओगे से भागिता निभाओगे आप पड़ोगे तो इसमें आपको से भागिता मिलेगी जीवन को पूर्णत्या और व्यापकता प्रदान करने में आपको यहां पर सिक्षन क्या है आपकी help करेगा जीवन को पारजन यानि जीने के लिए आप क्या करते हो यह आपकी सिक्षन बहुत चीजें define करता है ज्यान में बुद्धी विकास होगा चरित्र का निर्वान होगा और आपसी सयोग और ब्रात्रुत की भावना का विकास होगा मैं चाहता तो एक एक लाइन पर मैं आपको पांच-पांच मिनट समझा सकता हूं लेकिन यह लाइन इतनी कठी नहीं है कि मैं इस पर समझा कर टाइम वेस्ट करूं तो अगर आपको कोई लाइन समझ नहीं लगी है तो मुझे कॉमेंट्स करके बता दो अन्यता मैं आगे प आगे बड़ते हैं अब पढ़ते हैं सात्यों सिक्षन की विशेश्दा क्या है विशेश्था सबसे पहले प्रगरत्य सीलता प्रोग्रेसिव हो जाओगे आप प्रकरती सेलता आपके अंदर क्या आजाएगी आप थोड़े से प्रोग्रेसिव हो जाओगे सिक्षन से जैसे आपने देखाओगी अनपड़ लोग बहुत सारे आडंबरों में फश जाते हैं बहुत ज़्यादा चीजों की गलत मैमिया पा इस साथ है पाधि बनने से रोकता है एक बाद सिक्षन की अगले विशेष्ट है विध्यार्ति और सिक्षक सईयोग के साथ आगे बढ़ते हैं जैसे मैं आपका यहां पर सउयोग लेता हूं कि भाई आपको समझ आया जबंआ आपकेट तो समझ आ गया तब मैं जाकर आगे बढ़ता हो ओके नैतिक विकास क्या है यह पूछा है मुझसे अमरित ने अमरित ना एक कॉमेंट किया था थोड़ देर पहले कि वो सेवा करना चाहते हैं किसकी पता नहीं समाज की सेवा करना चाहते है यह सेवा भाव भी नैतिक ही है नैतिकता का मतलब होता है जो सिधानतों के आधार पर जो मानवे मुल्यों के आधार पर सही हो वही नैतिक है जैसे आप अपने बड़ों का सम्मान करोगे यह नैतिकता है आप अपने से छोटों को प्रेम दोगे उनका मदद करोगे यह नैतिकता है आप समाद सेवा कर रहे हो यह नैतिकता है यह सब नैतिक ही तो है जो चीज मानविय मुल्यों को बढ़ावा दे वो सब चीज नैतिक है आप लोक जन की सेवा करते हो नैतिक है आप किसी बीमार आदमे की मदद करते हो नैतिकता है यह सब चीजे नैतिकता के दायरे में आती है जो तुम कह रहे ते कॉमेंट्स करके कि मैं सेवा करना चाहता हूं वो सारी चीजे नेतिक था ही है अम्रित आयोप आपको इस चीज आप समझ लग गए होगी कि दार में दर क्या है अनुकूल क्या है सर अगर आप अनुकूल इसमें स utilizz अनुकूल का मतलब की होता है अनुकूल का मतलब होता है। कि मास देने गहें बहुत ज्यादा Чер्मी पड़ रही थी और बरसात हो गई वह समय एकदम ठंडा हो गया आपके अनुकूल हो गया ऐसे कोई भी काम ऐसा कोई भी काम जो हमारे कारिये करने में बल प्रदान करें हमको मदद प्रदान करें उसी को अनुकूल कहते हैं अनुकूल का मतलब है हमारे अनुसार क्या होता अनुकूल का मतलब हमारे अनुसार ओक लिखते जाये चाहो तो इनकाव हमारे अनुसार हिंदी और अंग्रेजी के विद्ध्यारती कन्फ्यूज बिल्कुल भी ना हो मेरा मैं हिंदी के विद्ध्यारतियों पर विशेश जोर देता हूं और हिंदी में पूरी चीजे समझाता हूं पर इंग्लिस के विद्ध्यारती विジ सब्कु knows good और आप कहिंभी कोई पेड किलासेट मीडियम की पढ़ते हैं और हिंदी मीडियम की बच्चों के लिए ना weights कि लिए ना अच्छे टीचर ऑवलेवले वैन के अदिकितर इंक्लिस मीडियम में ही पढ़ाते ने ने लिए जाता है तो कया कारष्ठानी करता है पीपीटी इंग्लिस की रहती है लेकिन बोलता हिंदी में अब उसको खुद को भी ज्यादा हिंदी नहीं आती तो समझाता फिर इंग्लिस में है इंग्लिस में समझाता है ऐसे एक चीज़े इसे इंग्लिस में समझाता है अब हम तो हमारे हिंदी के बच्चे तो उतन तो हिंदी मीडियम के बच्चों को ध्यान में रखकर पढ़ाऊंगा एक एक चीज में हिंदी में समझाऊंगा और उनकी समझ के लिए अंग्रेजी भी साथ रखूंगा लेकिन मैं हिंदी में समझाते हुए आगे बढ़ूंगा यह मेरा आप लोगों के प्रियास है अगर लिए देवी जी देवी जी रोज अनहल्दी खाना चलो भाई पीजा खाली जिए पिज्जा बोलते हैं पीजा बोलते हैं इसको मेरे बट में एक टुकड़ा आया है तो क्या मेरी इस पहल का आप सपोर्ट करते हो तो एक अच्छा सा कॉमेंट आप लिख दीजिए जो अभी देखने हो भी जो बाद में देखने हो भी हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए मैं समर्पित हूं हमेशा शरू करें आगे बढ़ें और कोई सवाल पूस सकते हूं कोई दिक्थ वाली बात नहीं है कॉमेंट सामने चल रहे हैं मतला होता है इधारी मितलब ना जादा पंडा लेका आदमी रहेरीवान होता है ना तो बहुत ज्यादा खुसी में पागल हमें नहीं बहुत ज्यादा दुख में तूट जाता है यानि कि वह अपने को थोड़ा से दोड़ा सा बैलेंस करने की कौसि sometimes करता है क्या है बैलेंस करने की कौसिज करता है अच्छा पड़ा लिखा सिक्षण आदमी सम्वेगों को थोड़ा सा क्या रखेगा काबू में रखे प्रभावी नेयोजन का मतलब क्या होता है यह जो प्लानिंग करेगा योजना जो बनाएगा वह सोच समझ कर बनाएगा सिक्षण की विशेष्था है पड़ा लिखा आदमी जब भी को योजना बनाएगा तो सोच समझ कर बनाएगा और प्रभावी होगी थैंक्यू लक्षमी थैंक्यू भाई यह इसमाइल विलोगर कौन है बार-बार कॉमेंट करके डिलीट कर रहा है अगर इतनी खराब ही कॉमेंट कर नहीं है तो ब्लॉक कर दूं भाई तुझे एरे इसमाइल विलोगर बार-बार कॉमेंट कर रहा है तो पढ़ने ही पा रहा है लेकिन डिलीट कर रहा है ब्लॉक क पढ़ने आये हो तो पढ़िए है वह पढ़ने आयो तो पढ़ो वैसे समय खराम मत करो मुझे जरूत भी नहीं है ऐसे लॉंड होगी अगर कोई भी कॉमेंट गलत आया और डिलीट मिला मुझे तो मैं अभी तुरंद ब्लॉग कर दूंगा दुबारा नहीं काऊँगा हां ठीक है नहीं कर रहा हो भी कोई बात रहे चलिए लोग तंत्रिक आदर्सो के अनुकूल काम करेगा पढ़ा लिखा आत्मी हमेशा लोग तंत्र के अधूनुक काम करेगा उत्तम विदियों पर काम करेगा प्रतक्ष और प्रतक्ष कक्षम अच्छा विवार रहेगा सानों भूती रहेगी और वो क्या करेगा सात्यों निर्देश के अनुसार काम करेगा यह है पढ़ने की विशेष्टा मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा एक बार सब लोग रीड कर लो क्योंकि कौशन आता है नि इसर अधाए जो जो इए अख कर दो डिया दोनाब कर दोड़ा कर दोड़ा है है लोगा आए और इस अव्यक्रिव श्यक्यार चाहिटा अधाट क्या चाहिवार है है पर लिया हो सके तर नौट भी कल लो इनको अले पीजा दे दिया थे ना पिज़ा खागे निप्टा आ रहा हूं एक बार कि दूख़ा हूं हो हूं हो झाल झाल ओके गाई पढ़ लिया आपने एक सब्द आता है निर्दशात्मक्ता एक सब्द के नीचे निर्देश लिखा हुआ है निर्देश और निर्देशात्मक्ता निर्देशात्मक्ता का मतलब होता है कि कारिये को कारिये के अनुरूप दे हुई गाईड लाइन के अनुसार ही करना इसे निर्देशात्मक्ता कहते हैं जैसे अगिर मैं आप से कह रहो मैंने आपको निर्देश दे रखा है कि भाई आपको नौट्स बनाते हुए चलना है तो अच्छा अच्छा बच्चा मेरा इस निर्देश को मानेगा और नौट्स बनाएगा कि चलिए कि विध्यारती सिक्षण के संबंद अच्चे होंगे निदानात्मक का मतलब क्या है यह शव्द बार बार आएगा नौट कर लो निदानात्मक का मतलब क्या है किसी चीज का निदान करना निदान मतलब हल करना या उपचार करना किसी चीज का हल निकालना उपचार करना इस सरे क्या पूंचो सरी क्या बात है जो का बात पूचने उसको नहीं करो प्लीज प्लीज कहरी हो विध्यार्ति तो आध हमने क्या पढ़ा अभी हमने पड़ा कि सिक्षण के उद्देश क्या क्या है सारी चीज अच्छी तरीके से देख ली और सिक्षण की विशेषता क्या क्या है यह अच्छी तरीके से देख ली कि सिक्षण के उद्देश क्या है और सिक्षण की विशेषता क्या क्या है अब मुझे बताए कॉमेंट्स करके कि किसी विध्यारतियों को सिक्षन के उद्देश या सिक्षन की विशेषता नहीं समझा रही हो तो मुझसे आप एक बर कह दीजे देखो ये अभी जो मैं क्लास आपको पढ़ा रहा हूं ये एक परकार की फाउंडेशन क्लास है धीरे धीरे क्लास का इसतर बढ़ता जाएग दीरे धीरे हम कठिन सिलेवस के टॉपिक्स के और बढ़ते जाएगे ये सुरुवात है जिसमें हम लोग पढ़ रहे हैं अभी एक और के गाई देखो मैं इस क्लास में एक बात कहना चाहूंगा कि जो विध्यारती इस क्लास में बेट जुड़ा है मैं आभी मुझे आत्स देखने लगा है या अभी दो-चार दिन से देखने लगा है देखो तो थो बाई साव यह मैं पढ़ा रहा हूं न इस बैच का नाम है बैच अरजुना बैच का नाम क्या है बैच अरजुना है यह जो बैच है यह थ्योरी बैच है आप लोग क्या करते हो MCQs पढ़ पढ़ के अपना टाइम खराब करते हो जब तक आप किसी चीज की थिोटिकल रूप से नहीं समझोगे तब तक MCQs पढ़ने का कोई मैतू नहीं तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपके लिए थोरी बैच पढ़ा हूं और मैं आपको थोरी भी पढ़ाता हूं और फिर उसके MCQs और PYQs भी करवाता हूं ठीक है रोज रातरी 9 बजे ये क्लास होती है दोनो टाइम दोनो जगे मैंने इसका टाइम लिख रखा है इस समय टीचिंग आपटिटू्ट की क्लास चल रही है बैच की कलास नमबर 41 है और युनिट है नमबर वन ये टीचिंग आपटिटूट की क्लास नमबर 2 है अब आपने सोच रहे होँगे इतsystemस क्लास में आप तक आपने क्या-क्या पढ़ा दिया तो आई ये बतला देता हूं कि मैंने आपको अब तक क्या-क्या पढ़ा दिया और वो कैसे मिलेगा ये भी मैं आपको बतला दूँ देखो अब तक मैंने क्या पढ़ा दिया अब तक मैंने आप लोगों के लिए मैत पढ़ा दिया प्रीजिंग पढ़ा दिया करवा दिया और मैंने आप लोगों के लिए क्या करा दिया रिसर्ष भी अब मैं के मन में सवाल आ रहा होगा सर बांकी कि किलास कहा मिलेंगी बांकी किलास मिलेंगी आपको इसी वीडियो के description में पूरी playlist मिल जाएगी कैसे मिलेंगी एक्जामपल के रूप में अभी हम जो क्लास यह क्लास देख रहे हैं हम चलते हैं अपने यहां पर और यूटूब को खोल लेते हैं जब यूटूब खोलेंगे तो अपनी क्लास आपको कहिन कहीं जैसे आप लिखो डॉक्टर लॉकिस आपने डॉक्टर लोकेश बाली लिख दिया अब डॉक्टर लोकेश बाली को यही वाली क्लास तो चल रही है न भाई हमारी आपने डॉक्टर लोकेश बाली लिख दिया यही वाली क्लास चल रही है अभी जिस क्लास को आप देख रहे हो वर्तमान में उसी क्लास के नीचे ड और पेपर वन बैच अर्दुना प्लेलिस्ट दिख रखी है तो हम प्लेलिस्ट वाली लिंक पर क्लिक करेंगे जैसे हम प्लेलिस्ट वाले क्लिक करेंगे हमारे सामने नंबर एक से चल जाएगी नंबर एक नंबर दो तीन चार पांच है साथ आठ नो दस ग्यारा बारा अलग क्लास को तीन मेने पहले पढ़ाया था यह नंबर जिसमें में दो लाग से जाधा लोगों Pikachu ने इस क्लास को देख लिया लेक weltना मद 2 सी नमर 2 67,000 यह को 48,000 लोगों से जाधा देख लिया मतलब विशेश प्रेम हैं यहां आप लोगों का जो मिल रहा है आप इस तरीके से पूरे 40 के 40 क्लासेज को आप इस तरीके से देख पाओगे तो मैंने आपको पूरा यहाँ पर समझा दिया है कि आप किस प्रकार से से अमारी क्लासेज को अब मैं आपके कुछ सवाल ले लेता हूं हाँ सारे नौट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे इस टेलिग्राम से भाई बास समझ गया ना कि कैसे आपको क्लास देखने आप तो प्रण कर लो कि भाई मुझे एक नम्मर्स लेकर आरपार बैच अर हाँ सारे पढ़ा दे और पूरा पढ़ाऊंगा बुल-बुल कहरें कि यह आपके चैनल पर मेरी पहली क्लास है भाई स्वागत है आपका जिन लोगों की पहली क्लास स्वागत है वह मैंने आपको टरीका पता दिया कैसे आपको पहली किलास से लेकर 40 किलास तक देखना है राज ठाकुल किलास वर नहीं बेटा यह बार-बार आप लोग कह रहे था है इसलिए मैं आपकी चालंट देखने लग देखने लग गया हिंदी इंग्लीस मिडियं में पेपर बढ़ाता हूं लेकिन मेरा विशेज जोर इंगलिस मीडियम पर हिंदी मीडियम पर है आप लोगों का पेपर टू क्या है मुझे आइडिया नहीं हाई रिम्पी जी कैसी है देवी रिम्पी जी क्या आल चाले आपके कैसी है आप नूरी सोलंकी का भी पहली क्लास है स्वागेत नूरी आपका रूबी का भी पहली क्लास है अनाया बालोत पेटा अनाया कितना ओपर कॉमेंट गया मुझे पता नहीं लग रहा है कॉमेंट लिखो अनाया क्या पूँचना है अपको अनने डेली पढ़ा दे अपको हर चीज पढ़ा दी मैत बहुत प्यार से पढ़ाईए इतना अच्छे से मैत पढ़ा कि अगर आप पड़ लोगे ना तो सोचोगे कमाल पूरा मैत। पूरा डी आई बहू स्वाकताया ये सबकी बात सुन रहा हूं इसलिए मैं कॉमेνट क का रिप्लाइ कर रहा हूं अपना कॉमेंट्स लिखो यह मत लिखो कि मेरी बात सुन लो अपनी कॉमेंट्स लिखो सर मुझे साइकॉलजी पढ़ना है अनकेडमी पर किलासेज मिलती है साइकॉलजी के मनोविज्ञान की वहाँ पर मिल जाएंगी मैं या नहीं पढ़ाता मुझे में किस सब्जेक्ट से करना चाहिए हिस्ट्री जोग्रोफी इंदी लिट्रेशर मेरा ड्रीम है यूजिसनेट क्वालिफाई करना अनाया बालोत हर सब्जेक्ट अपने आप में बैस्ट है वेटा लेकिन जो आपको पढ़ना अच्छा लगता है आप उससे करो जो सर मुझे बोटनी की Ensuite ूप लिए रूबी यादा ओ बोटनी की क्लास बेटा आपको अने केड़िमी पर मिलेंगी अनीचेयंड मी जょउइन कर लो ऊपर कुछ पेड़ क्लास होंगी आपको वह जोइन कर लेना है जान रहें हैं अने क्याडिमी जोइन करो भ 확न सो लिख दो डिसकाउंट कॉर्ड मैं बता देता हूं अने केड में पर डिसकाउंट कॉड़ है लो की डिसकाउंट कॉड़ है इसको नौट कर लो इससे आपको डिसकाउंट मल जाएगा द्रॉपदी बैच कब से आने वाला है हाँ द्रॉपदी बैच की ही चीजे तयार कर रहा हूं द्रॉपदी बैच आपके लिए जल्द आने वाला है द्रॉपदी बैच हिंदी लिट्रेचर के छात्रों के लिए आने वाला है और द्रॉपदी बैच का जो समय रहने वाला है व तारीक से द्रॉप दी बैच आपके लिए शुरू कर दिया जाए क्या कहती है पबली बस मैं उसी के नॉट्स बनाने में लग रहा हूँ कि आप ऐसे यहां पर हिंदी लिट्रेचर के कितने विध्यारती हैं जो अभी देख रहे हैं वह और रिकॉर्डेट देख रहे हैं वह सब मुझे कॉमेंट्स करके बताओ सर मेरी भी सुन लो एक बार कंफिजन क्लियर करना क्या पेपर वन और पेपर टू अलग अलग मीडियम में दे सकते हैं क्या बेटा मीडियम कि जर्रत ही नहीं होती हाँ दो मीडियम ओते हिंधी इंगलिस बिल्कुल अलग कुछ जोग्राफी से में करने नेट भी करना है पेपर वर्म में पेपर दिया था लेकिन नेट होने मुश्किल है अच्छी तैयारी करा देना सब्सक्राइब बिल्कुल करा दूंगा भाई चिंदा ना करो अच्छा मैं एक काम करता हूं पर मुझे आपकी क्लास के नॉट्स चाहिए इंदी साहित के बेटा मेरे पास नॉट्स नहीं है राजेस योगेस जी जाटाओ मेरे पास नॉट्स नहीं है बस मैं धेरे-धेरे नॉट्स बनाऊंगा मेरे पास ऐसे नॉट्स को रखे हुए नहीं है कि मैं आपको दे दूँ योगेस जाटाओ मैं आपको क्लास लेता हूं तो ही नॉट्स बनाता हूं सर प्लीज कॉमेंट्स देखिए सर संजू आप एक बर कॉमेंट्स करो बेटा सर सोशल वर्ग के लिए क्लास हम मैं प्रवाइड नहीं करवाता मेरा मन है कि क्लास को ओवर ना करूं आगे पढ़ाऊं लेकिन आप कॉमेंट्स इतना कर रहे हूं उनके जवाब देना में जरूरी है सर पेपर वन का कोशन सब सब्सब्जेक्ट का सेम आता है क्या सिलेब से में एक दिन जो एक्जाम लगती है उसका सेम आता है वैसे अलग-लग आता है हर दिन पर सेम मानकर चलिए आप अमित वाई स्वागत है आपका संजु करें मेरा पेपर से डिफेंस है नहीं हम डिफेंस स्टेडिस की तयारी नहीं करवाते मेरे को जोग्रफी से एमे करना है कितनी परसंटेज चाहिए ऐसा कोई परसंटेज नहीं है बी एमें 45 परसंट से जाद हो बस बहुत है हाँ लाइब से क्लाश चलता है कल की क्लास में आना मैं आपको पूरा तरीका बता दुगा कि कैसे आपको क्लाश जोईन करनी हैं जो लोग क्लास जोईन करना चाहते हैं वह इस वीडियो को देख लो मैं लिंक सेंट कर रहा हूं रुख जाओ कि मैंने लिंक दिया है अभी जो लोग फर्ष्ट वेपर के क्लास देखना चाहते हैं सबसे ऊसको क्लास होगी सबसे इक धिन फीन होगी एक विल् tät यह संवाफत कर रहा हूं. क्योंकि आज आपके मैंने कॉमेंट्स बहुत ले लिए हैं दिसंबर के लिए तैयारी करवा रहा हूं मैं आपको मेरा टार्गेट दिसंबर जून ही है दिसंबर और जून की मैं नहीं किया एक्जाम ही मेरा टार्गेट है जून और दिसंबर वाली एक्जाम के टार्गेट कर लो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बैच अर्दुन की टोटल क्लास देख डालो डिस्क्रप्शन में लिंक मिल जाएगे आपको ठीक है और बस इतना ही यार आज के लिए बस विदा दीजिए मुझे अब हम कल मिलेंगे 9 बजे और ब बहुत सुक्रिया बहुत धन्यवाद आप तो मिसन मना लोगी पूरानी पूरी क्लास देख नहीं मुझे मिसन मना लो आप है थैंक्यू गाइड